Hello students, good morning, this is class 4, subject English grammar, और हम लेशन पढ़ रहे हैं आपका फ़र, subject and predicate, subject and predicate, sentence का ही एक पार्ट है, मैंने कल आपको बताया था, a sentence has two parts, subject and predicate, subject क्या होता है, subject हमारा होता है, करता, जो एक sentence में काम करता है, और predicate क्या होता है, predicate होता, जो हमें subject के बारे में बता, is that clear, predicate क्या होता, जो subject के बारे में बता था, predicate को in nd क्या करते हैं, with here, now, what is predicate है, हम प्रेडिकेट के बार कर्या कि गिवेकल landscaping our and only जब आउर उसंथेख बियाजा तब दारब संन देज तल संस्टंध एक तर्फेट जो में सट्धिपार्टाई इस वर नंग क्या मतलव्टरिकेट clean ready सपना रिव्स, सपना को छेल दीए, क्या में सब्जेक्त है आपका और इसे छोड़ करके जो कि पूस्पी का है, प्रेंडिकेट सीटीची इंग्लिस बता रहा है? सपना के बादे, सी के बादे बता रहा है? प्रेंडिकेट क्या होगा? रेडिकेट इस किया हुआ। इसने इसने,। समझ में आया। सब्जेक्ट को छोड करके जो भी हमारा पार्ट होता हुँ, हमारा इसने है। में वर्ट से हमारा प्रेडिकेट स्टार्ट होता है द्यान रखें में वर्ट एक्षन वर्ट जो होते हैं Go, come, play, kill, write, sing, laugh, come, go, like this Got it? समझ में आ गया है कलम सब्जेक्ट के पार्ट और प्रेडिकेट के पार्ट को हम डिसकस करेंगे अच्छे से समझेंगे सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट होती इंपोर्टेंट चेप्टर है आपका इन फ्यूचर आपको यह मिलेगा हर लेशन में मिलेगा टेंथ क्लास में भी आप इसे देख सकते हैं इसलिए अपना जो बेसिक नॉलेज है उसे कंप्लीट इसी क्लास से अच्छे से खरें और नाव राइट यह आपको लिखना है और अपने फिर नोटों साथ की साथ की साथ लिखते चले हम बहुत जल्दी आपके यहां पर विजिट करने वाले हैं और आपकी जो फिर नोटों के हैं वह आपकी चेक्टी में है